हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मेरे पास jio phone next है, जिसमें कि प्रॉब्लम ये है, एरर आ रहा है, ठीक है। जो कि एरर क्या होता है, your device is corupt, ठीक है। तो ये एरर इसमें आता है, ठीक है। तो आज इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने वाले हैं, वो भी flashing की मदद से, ठीक है। तो फ़ोन को मैं पहले से खोल के रखा हुआ हूँ, वो इसे एक बार फिर से मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो उससे फिर से सेम वही इशू आएगा इसमें, ठीक है। तो देख सकते हैं मोबाइल ऑन हुआ और फिर से वही सेम इशू। तो आज इस प्रॉब्लम को हम flashing के द्वारा ठीक करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना और आपको इस वीडियो में फ्री टूल, फ्री फाइल, सब कुछ फ्री, सब कुछ यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके थ्रू आप इस फ़ोन को आप ठीक कर पाएंगे, ठीक है। तो मोबाइल को मैं खोल के रखा हुआ हूँ, आप भी खोल लेना, ठीक है। तो चलिए आ जाते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो सबसे पहले तो आपको करना क्या होगा, ये जो दो फाइलें हैं ये आपको डाउनलोड करना होगा, एक तो उसकी flash file और दूसरा उसका flashing tool, ठीक है। ये दोनों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ही डाउनलोड करना है, वहीं इसका लिंक होगा, वहीं से डाउनलोड कर लेना, ठीक है, कहीं और से मत करना। तो सबसे पहले फाइल को एक्सट्रैक्ट करेंगे। तो फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपको password मांगेगा, तो आपको password क्या डालना है, ठीक है। जो मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे आप देख रहे हैं Newupdatejionext, ठीक है, यही डालना है आपको password. और आप जो देख रहे हैं जो वर्ड जिस टाइप से लिखा हुआ है उस टाइप से ही आपको डालना है, ठीक है। इसे कॉपी करके यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो फाइल जो है एक्सट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तब तक भाई लोग वीडियो को जिसने भी लाइक नहीं किया प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना कर लेना ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो आप लोग काफ़ी सारे वीडियो देख चुके होंगे यूट्यूब पे, तो सभी ने करके तो दिखा दिया है, बट आपसे पेड फाइल है, जैसे कि फ़ाइल आपको दे देते हैं बट आपको password नहीं दे रहे हैं। अगर आपको password चाहिए तो आप उनको WhatsApp करो और वहाँ से आपको पेमेंट करना होगा। आप पैसे ले रहे हैं तो मतलब आपको पेमेंट करना है, इस टाइप से आपको फ़ाइल का password दिया जा रहा है। बट इस वीडियो में आपको फ़ाइल का लिंक दे रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट tested file है, टेस्टेड लिंक है और बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो चलिए फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अब हम टूल को भी यहाँ पे हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया है। तो और आपको Qualcomm का जो usb driver होता है वो इंस्टॉल पहले ही कर लेना है, ठीक है। उसका भी लिंक मैं डाल दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो ये है Qfil का Q P S D, इसका जो पूरा फुल सेटअप है ये आपको इंस्टॉल करना होगा। ये मेरे पास पहले से इंस्टॉल है तो मैं नहीं करूँगा, आप लोग इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो चलिए जैसे ही आप इंस्टॉल कर लोगे तो उसका जो ये है इस टाइप से सेटअप बन के आ जाएगा, ठीक है। तो इसे डबल क्लिक करके हम रन करते हैं। काफ़ी सारे भाइयों के पास ये पहले से इंस्टॉल होगा और जिसके पास नहीं है वो इंस्टॉल कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले टूल पे आने के बाद आपको क्या करना है, इस साइड वाले पे टिक करना है, ठीक है। इस साइड वाले पे टिक करने के बाद ऊपर आप टूल पे जो ब्राउज दिख रहे हो वहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है।
और डेस्कटॉप पे जाएंगे। यहाँ पर डेस्कटॉप पे जाने के बाद हमारी जो फाइल जो एक्सट्रैक्ट होके आई है उस वाले फोल्डर में चले जाएंगे, ठीक है। तो इसे सिलेक्ट कर लेना है और नीचे जो लोड एक्सएमएल है इस पर टिक करना है और इसे भी सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। ये सेम वैसे ही है, jio phone 320 जैसा ही है, सेम वैसे का वैसे ही हमें सब कुछ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सब कुछ हमने कर लिया है। अब डिवाइस मैनेजर को ओपन करेंगे और फ़ोन को हम ईडीएल के थ्रू यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो अब यहाँ पे हम फ़ोन को ईडीएल के थ्रू कनेक्ट करेंगे, जो कि मैं पहले बता चुका हूँ। फ़ोन को मैं पहले से खोल के रखा हुआ हूँ, आप लोग भी फ़ोन को खोल लेना, ठीक है, क्योंकि बिना खोले ये काम नहीं होने वाला है, ठीक है, क्योंकि हमें इसका ईडीएल करना ज़रूरी है। तो फ़ोन को मैंने खोल लिया है और इसके दो ईडीएल पॉइंट को शॉर्ट करके हम यूएसबी केबल को लगाएंगे, ठीक है। तो जो है इसका जो Qualcomm का जो ड्राइवर है वो डिवाइस मैनेजर में पोर्ट में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए, जो फ़ोटो आप देख रहे हैं ऊपर, इस फोटो में जो दो पॉइंट दिखाए गए, इन दो पॉइंट को आपको शॉर्ट करके यूएसबी केबल लगाना है, ठीक है। तो पॉइंट को शॉर्ट करके और मैं यूएसबी केबल लगाता हूँ। तो <clears throat> phone vibrate हो गया, फ़ोन ऑन हो गया। तो फिर से हमें एक बार फिर से ट्राई करेंगे, फिर से बैटरी निकालेंगे और फिर से पॉइंट को चिमटी से शॉर्ट करके और यूएसबी केबल को लगाएंगे। तो इस बार जो है इसका Qualcomm का पोर्ट यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। तो आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, टूल पे जाना है और टूल पे आप देखेंगे जो इधर Qualcomm का वहाँ भी बन जाएगा और जो डाउनलोड का ऑप्शन है वो हाईलाइट हो जाएगा। तो सिंपल आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है, तो जो फ़ोन है वो flashing स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ थोड़ा सा वेट कर लेना आप लोगों को। और भाई लोग, मैं आप लोगों को बार बार बोलता हूँ कि वीडियो को जिसने भी लाइक नहीं किया प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड होती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो यहाँ इसकी flashing होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप आप लोग देखोगे तो आप इजी तरीके से कर पाओगे। और इसके बाद इसमें एफआरपी लॉक आएगा, तो उसके लिए आपको करना क्या है, एफआरपी लॉक के लिए या तो आप यूट्यूब पर कोई दूसरा वीडियो सर्च करके आप फ़ोन का एफआरपी बाईपास कर सकते हो, और या तो अगर आप लोग एफआरपी अनलॉक करवाना चाहते हो तो उसकी online service हमारे पास अवेलेबल है। तो अगर कोई भाई अगर ऑनलाइन कोई भी फ़ोन अगर अनलॉक करवाना चाहता है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। उसके लिए आपको WhatsApp करना होगा और WhatsApp नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप उस नंबर पे हमें WhatsApp कर सकते हो। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी WhatsApp नंबर होगा, वहां से आप हमें सीधे संपर्क कर सकते हो और इस फ़ोन को आप एफआरपी लॉक भी करवा सकते हो। और दूसरे अदर फ़ोन भी अगर आप एफआरपी लॉक पैटर्न वगैरह जो भी अनलॉकिंग करवाना चाहते हो आप ऑनलाइन करा सकते हो, ठीक है। उसमें आपको कोई झंझट नहीं है, बिल्कुल ट्रस्टेड है, आपको कुछ भी मतलब ऐसा नहीं लगेगा कि पैसे आपके खाली जाएंगे या तो आपसे पहले पेमेंट कराया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। पहले आपके फ़ोन अनलॉक किए जाएंगे, उसके बाद आप पेमेंट करिए। अब बिल्कुल सेफ़ है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो कोई भाई ऐसा है जो अभी या तो अभी तक अनलॉकिंग नहीं करते हैं, फ़ोन अनलॉकिंग नहीं करते हैं, तो वो ऑनलाइन अनलॉकिंग करा के अपनी और भी इनकम को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो WhatsApp नंबर आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वही WhatsApp नंबर होंगे, आप वहां से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो flashing हो रही है, बस होने ही वाली है। और अगर इस flashing करने में आपको अगर प्रॉब्लम आ रही है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, आपको ज़रूर रिप्लाई दिया जाएगा। और इसमें फिर से मैं बता दे रहा हूँ आपको एफ आर पी लॉक लगा हुआ आएगा, ठीक है। तो F R P lock U M T से आप इसका एफ आर पी लॉक कर सकते हो। और अगर आप लोग यू एम टी से इस फ़ोन को flashing करोगे तो एफ आर पी लॉक हट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ोन जो कंप्लीट flashing हो चुका है। तो अब हम फ़ोन को ऑन कर लेते हैं यू एस बी केबल निकाल के। तो फ़ोन ऑन कर दिया है मैंने। अब फ़ोन स्क्रीन को हम बड़ा करेंगे और कंप्यूटर स्क्रीन को ऑफ़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा, दो से तीन मिनट तक का यहाँ पे टाइम लग सकता है। और जैसे कि मैंने पहले बता दिया, इस फ़ोन में फ़ोन तो कंप्लीट ऑन हो जाएगा, बट इसमें एफ आर पी लॉक लगा हुआ आएगा, ठीक है। तो उस लॉक को हटाने के लिए आप तो यू एम टी की मदद से आपको या तो एफ आर पी हटाना पड़ेगा, या तो फिर यूट्यूब पे सर्च कर लेना आप इसके जो एफ आर पी बाईपास के वीडियो। अगर आप लोग एफ आर पी बाईपास कर सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग कर लेना। और अगर आप लोग एफ आर पी बाईपास नहीं कर पाते हो तो आप ऑनलाइन इसकी जो एफ आर पी लॉक है वो हटवा सकते हो। मैंने बता दिया आपको, WhatsApp नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। बढ़िया अच्छी प्राइस में आपको अनलॉकिंग कर दिया जाएगा। और अदर फ़ोन भी आप अनलॉकिंग करवा सकते हो इसी तरीके से, बिल्कुल भी कोई ज़्यादा झंझट नहीं होती है और बिल्कुल सेफ़ है। स्क्रीन पे जो WhatsApp नंबर शो हो रहे हैं आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। और कोई सा भी फ़ोन आप अनलॉकिंग एफ आर पी वगैरह सब कुछ इजी तरीके से करवा सकते हो, ठीक है। तो चलिए फ़ोन ऑन हो चुका है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। आप इस फ़ोन को अगर यू एम टी से flashing करोगे तो आपको एफ आर पी जो है वो अनलॉक वैसे ही हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि हमने Qfil से किया है तो उसकी वजह से इसमें एफ आर पी लॉक रहेगा। आप यू एम टी से फ्लैश करोगे तो उसमें एफ आर पी लॉक भी हट जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर लॉक आ गया, इसमें जो है एफ आर पी लॉक लगा हुआ है, ठीक है। तो कोई भाई अगर इसे बाईपास कर सकता है और ये वीडियो देख के बाईपास कर लेना, और अगर जो भी बाईपास नहीं कर पा रहे हैं और ऑनलाइन अगर इसे अनलॉकिंग करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पे WhatsApp नंबर शो हो रहे हैं, आप उस नंबर पे हमें कांटेक्ट करके और इसे online F R P unlock करवा सकते हैं। बेस्ट प्राइस है, बेस्ट सर्विस है और बहुत ही जल्दी आपको इस फ़ोन को अनलॉक करके दिया जाएगा, ठीक है। आप इस नंबर पे WhatsApp कर सकते हैं आपकी प्रॉब्लम लिख के। तो चलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।